दोस्तो प्रणाम, प्रणामी एग्रवेट के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है दोस्तो मैं हूँ निशान्त और कैमरे के पीछे हैं मेरे दोस दीपक दोस्तो आज हम बात करेंगे कि भाई बारिश के मोसम में हम ऐसा क्या करें कि जिससे थनेला रोग जो थनों की सूजन है जिससे दूद निकालते वक्त दूद में पस आ जाती है या मोटे-मोटी गाठे पड़ती है या थनों से खून निकलता है ऐसी बिमारी से बचने का हम पहले से ही क्या उपाये कर लें कि ये बिमारी हमारे फार्म पे या हमारे घर पर जो पशू बंदे हुए हैं उनमें आये ही ना तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ सबसे पहली चीज जो आपको करनी है कि पशू का दूद निकालने के बाद उसे कम से कम आपको 15 मिनिट तक बैठने नहीं देना है ये आप बहुत जरूरी स्टैप मैं आपको बता रहा हूँ कि 15 मिनिट तक आपको अपने पशू को नीचे जमीन पर नहीं बैठने देना है उसका मुख्य कारण क्या है कि जो चिद्र जिसमें से दूद निकलता है वो अभी खुले रह जाते हैं जब तक पशू पालक उसका दूद निकालता है उसमें कम से कम 15 मिनिट का समय लगता है वो चिद्र बंद होने में और ये जो बारिश का मोसम है इसमें धरती के उपर कही तरह के जिवानों विशानों फैले हुए होते हैं जो उस छेद के अंदर से पशू की लवेटी के अंदर पशू की दूद की थैली के अंदर जा सकते हैं जिस से उसमें बैक्टीरिया पनप सकता है और थनेले रोग जैसे महाइम बिमारी का रूप ले सकता है तो पहला स्टेप आपको ये जरूर करना है कि अपने पशू को 15 मिनट तक दूद निकलने के बाद बैठने नहीं देना है दोस्तों दूसरी बात जहां भी आपका पशू बैठता है बारिश के मौसम में उसकी बेहतरीन से बेहतरीन आपको सफाई रखनी है ताकि कोई भी जिवानों और विशानों उसमें ना जा पाए तीसरी और आखरी सबसे महतुपुरन बात दूद निकालने से पहले हलके गरम पानी से अपने पशू के थनों की सफा पूर वोश करना है ताकि आपके हाथ पर लगे हुए भी विशानों उसकी दूद की थेली में ना चले जाए और दूद निकालने के बाद एक चुटकी लाल दवाई थोड़े से पानी में डाल कर उस लाल दवाई के पानी से उसके थनों की सफाई करनी है जिससे उसका जो लवेटी है वो पूरी तरह से बैक्टेरिया रहित हो जाएगी जब वो फर्ष पर भी बैठेगी तो भी बैक्टेरिया उसकी लवेटी में परवेश नहीं कर पाएंगे वो जो लाल दवाई का लेप है वो जो कवर है वो उसको पुर्ण तह सुरक्षा देगा दोस्तों ये बहुत महतोपुर्ण तीन चार बाते हैं जो आपको थनेला रोग होने से या थनों की सूजन होने से पहले ही करनी है ताकि इस बारिश के मोसम में आप इस खतरनाक बिमारी से अपने पशू को बचा सकें धन्यवाद दोस्तों इसी तरह से हमारे इस चैनल पर आप जुड़ कर सकें तो दोस्तों मैं निशानत और आज आगया लूँगा कल एक नए टोपिक के साथ आप से दोबारा मुलाकात होगी